So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास 9 का सोशल साइंस का second chapter India an introduction का नेक्स्ट पार्ट। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द ईस्टर्न हिमालयाज। ठीक है, द ईस्टर्न हिमालयाज का मतलब क्या है, हम लोग जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में जो हिमालय जो एक्सटेंडेड है उसके बारे में जो है हम लोग पढ़ने वाले। बेसिकली अरुणाचल प्रदेश हो गया, सिक्किम हो गया, ये सारे जगहों पर जो है ईस्टर्न हिमालय क्या है, एक्सटेंडेड है। मैंने आपको मैप में भी दिखाया था पिछले वीडियोस में कि हमारा हिमालय जम्मू कश्मीर से स्टार्ट होता है और इधर अरुणाचल प्रदेश तक जो है क्या है, एक जो है धनुष के आकार में क्या है वो फैला हुआ है। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। देखो, many tribes live in eastern Himalayan state, they include Nagas, Mizos, Bodos, Mishmis, Monpas and Taros. देखो, जिस तरीके से हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत सारे ट्राइबल लोग एग्जिस्ट करते हैं, बस्तर में हो गया, सरगुजा में हो गया, ये सारे जगहों पर जो है ट्राइब्स लोग आ, क्या करते हैं, रहते हैं। तो उसी तरीके से ये जो ईस्टर्न हिमालय है हमारा, वहाँ पर भी ईस्टर्न हिमालय में जो है बहुत सारे ट्राइबल्स लोग जो है रहते हैं। जैसे नागालैंड में जो ट्राइबल लोग रहते हैं उसको नागास कहा जाता है, जो मिजोरम में रहते हैं उसको क्या कहा जाता है, मिजो कहा जाता है। बोडो, मिसमी, ये सब जो है क्या है अरुणाचल प्रदेश के या नागालैंड, मणिपुर के, ये सब क्या है ट्राइबल्स हैं। Let us take a look at how they live and the livelihood they pursue. अब हम लोग इन्हीं ट्राइबल्स लोगों के बारे में स्टडी करने वाले हैं कि किस तरीके से यहाँ लोग रहते हैं और अपने लाइवलीहुड को चलाने के लिए जो है वो क्या-क्या चीज़ें जो है करते हैं, किस तरीके से अपने डेली लाइफ के नीड्स को फुलफिल करते हैं, किस तरीके से अपने फूड को कंप्लीट करते हैं, ये सब चीज़ों को जो है हम लोग डिस्कशन जो है यहाँ पर करेंगे। ठीक है, चलो मैप 2.7, जो पुराना मैप की बात कर रहे हैं 2.7 के बारे में, shown that the eastern Himalaya lie close to the Bay of Bengal. अब आपको पता है कि जो हमारे ईस्टर्न हिमालय वाला जो पोर्शन है वो बे ऑफ बंगाल के क्या है, बहुत ज्यादा नजदीक है। ठीक है, the moisture laden winds blowing from the bay brings heavy rainfall to the region, it is among the wettest place on the earth. अब यहां पर देखो, सिंस ये जो हमारा ईस्टर्न हिमालय है ये जो है बे ऑफ बंगाल के बहुत ज्यादा नजदीक है, तो क्या होता है बे ऑफ बंगाल से जो है बहुत सारा जो मॉइस्चर को कंटेन किया हुआ जो एयर है वो कंटिन्यूअसली जो है इन एरियाज पर क्या होते रहता है, फ्लो होते रहता है, जिसके कारण यहाँ पर साल के मैक्सिमम डेज 8 से 9 महीने कंटिन्यूअसली यहाँ पर क्या होती है, बारिश जो है होते हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि दुनिया में या अर्थ का सबसे जो वेटेस्ट प्लेस है उसमें से क्या है, ये एक है हमारा eastern Himalaya. Most area receive more than 300 centimetre rainfall annually. मतलब आप समझ सकते हो 300 सेंटीमीटर मतलब 3 मीटर, इतनी ज्यादा बारिश जो है यहां पर जो है साल भर में जो है हो जाती है।
The highest rainfall in the world occurs in Mawsynram in the Meghalaya. और आपको मालूम है कि दुनिया में सबसे ज्यादा जो बारिश होती है वो हमारे इंडिया का एक स्टेट है मेघालय, और मेघालय में एक जगह है जिसका नाम है मासिनराम, वहां पर जो है क्या होती है, सबसे ज्यादा दुनिया की बारिश होती है। The average annual rainfall here is 1187 centimetre. मतलब यहाँ साल भर में कितनी बारिश होती है सोच सकते हो, ग्यारह सौ सत्तासी मीटर, मतलब लगभग लगभग आप बोल सकते हैं ग्यारह मीटर, बारह मीटर आसपास यहाँ पर साल भर में बारह मीटर ऊंचाई जितना बारिश यहाँ पर हो जाता है। We get hundred to one twenty centimetre of rainfall annually in this place we live. हम लोग जहां हमारे छत्तीसगढ़ में रहते हैं उस छत्तीसगढ़ में साल भर का जो रेनफॉल होता है वो सौ से एक सौ बीस सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल होता है। तो सोचो कि वहां पर इससे दस गुना ऑलमोस्ट ज्यादा बारिश कहां पर होती है, मेघालय के मासिनराम पर जो है होती है। That means Mawsynram get more than ten times the amount of rain. हमारे यहाँ जितनी बारिश होती है उसका दस गुना बारिश वहां पर जो है होता है। अब आप एक पिक्चर को एक बार ध्यान से देख लीजिए, ये पिक्चर आपको हमें अभी आगे जब पढ़ेंगे तो फिर से ये आएगा। ये पिक्चर जो है क्या है, अरुणाचल प्रदेश का है कि अरुणाचल प्रदेश के लोग कैसे रहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो इनका जो घर है वो क्या पूरा लकड़ी का बना हुआ है और नीचे वाला हिस्सा क्या है, खाली है। ये रहते कहाँ पर, देखो सीढ़ी से इस तरीके से चढ़ते हैं और ऊपर में जो है ये क्या है, इनका लिविंग रूम है, ये यहाँ पर जो है रहते हैं। तो ऐसा नीचे को खाली रखने का रीजन क्या है वो जब हम लोग आगे पढ़ते जाएंगे तो हमको समझ में आते जाएगा। बस आप मैप को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ये देखो ये हमारे ईस्टर्न हिमालय है, ये देखो यहाँ पर बोमडिला, डाफला, लोहित, ये सब क्या है हमारे ईस्टर्न हिमालय का पार्ट है। देखो नागा हिल्स, ये सब यहाँ पर है और ये सब क्या है बे ऑफ बंगाल के जो है बहुत ज्यादा क्या है नजदीक है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर बारिश जो होती है वो बहुत ज्यादा होती है। चलो आगे देखते हैं, इसी में कंटिन्यू करते हैं। It may surprise you to know that barring two और three months it rains all the year round the eastern Himalayas. It begins to rain in the northeast when the temperature starts to climb in other part of India in the month of March. देखो ये क्या बोल रहा है कि जो हमारा ईस्टर्न हिमालय वाला जो रीजन है ना, अगर साल के दो से तीन महीने को छोड़ दिया जाए तो आठ नौ महीने या नौ से दस महीने जो है यहाँ साल भर क्या होती है, बारिश होती है। और यहाँ पर बारिश कब से चालू हो जाती है, जब इंडिया के अदर रीजन में टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई होता है। सोचो मार्च में जो है हम लोगों के यहाँ कितनी ज्यादा गर्मी होती है, मार्च में, अप्रैल में, मई में यहाँ कितनी ज्यादा गर्मी होती है। लेकिन वहीं पर अगर आप नॉर्थ ईस्ट चले जाओगे तो वहां पर ईस्टर्न हिमालय के जो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये वाले जो स्टेट्स हैं, यहाँ पर बारिश चालू हो जाती है। The downpour in intense from May to September, और सबसे ज्यादा बारिश होती है मई से सितंबर के मंथ में। The only months when there is a let up in the rain are December, January and February. वहां पर सिर्फ तीन महीने ऐसे हैं जहां पर बारिश बहुत कम होती है या नहीं के बराबर होती है, वो है दिसंबर का महीना, जनवरी का महीना और फरवरी का महीना। बाकी इन तीनों महीनों को छोड़कर पूरे साल भर यहां पर बारिश जो है कंटिन्यूअसली होते रहती है।
Due to the continuous downpour in the summer, temperature never climbs too high in the eastern Himalaya. The high altitude also ensure it never go too high, too hot, but in the winter it freezing cold. Some areas even have snowfall. अब देखो यहाँ पर इतनी ज़्यादा बारिश होती है जिसके कारण से यहाँ का जो टेम्परेचर है कभी भी हद से ज़्यादा जो है बढ़ता नहीं है, ठीक है। बस यहाँ पर क्या होती है, कई बार ठंडी के समय में जो है इतनी ज़्यादा ठंडी पड़ जाती है कि कई बार स्नोफॉल देखने को जो है मिल जाता है। मतलब अगर आपको गर्मी के महीने में अगर आपको गर्मी से बचना है और आपको बरसात इंजॉय करना है तो आप मार्च अप्रैल मई में जो है या जून महीने में आप क्या कर सकते हो, अपना जो है नॉर्थ ईस्ट इंडिया को घूमने का जो है आप प्लान भी जो है बना सकते हो। The forest cover is dense in the eastern Himalaya because of the heavy rainfall. अब ऑब्वियस सी बात है, जितनी ज्यादा बारिश होगी उतनी ज्यादा इंटेंस वहां पर क्या होगा, वहां पर जो है फॉरेस्ट होंगे। Even as tree are cut, new trees sprout rapidly. Cane and bamboo as well as spices like bay leaf, large, uh, large cardamom and the cinnamon grow extensively in this forest. और जितनी तेजी से यहाँ पर पेड़ पौधों को काटा जाता है उतनी ही तेजी से नए पेड़ पौधे यहाँ पर क्या होते हैं, उगते हैं। क्योंकि पेड़ पौधों को उगने के लिए, फलने फूलने के लिए क्या चाहिए, पानी। वहां तो साल भर ऑलमोस्ट बारिश हो रहा है, तो इसीलिए वहां के पेड़ पौधे बहुत ज्यादा इंटेंस होते हैं। कितना भी आप कटिंग कर लो, पेड़ पौधे जल्दी जो है क्या होते हैं, वहां पर उगने लगते हैं। The steep slope of eastern Himalaya and the heavy rainfall makes farming a difficult task. अब यहाँ का एक तो टेरेन, टेरेन मतलब यहाँ का जो ढलान है जो हिमालय का, ईस्टर्न हिमालय का, वो बहुत ज्यादा स्लोपी है, मतलब बहुत ज्यादा ढलाव है और बहुत ज्यादा बारिश, ये दो चीज के कारण नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में या ईस्टर्न हिमालय में जो है एग्रीकल्चर कर पाना, फार्मिंग कर पाना क्या हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है। The heavy rain washes away the soil of the slope and are tilted. अब जब भारी बारिश होती है तो क्या होता है, जो स्लोपी वाला एरिया होता है वहां से मिट्टी बहकर जो है क्या होती है, आ जाती है। The problem is resolved by the terrace farming in the western Himalaya. Terraced field can also be seen in the eastern Himalaya, but most people they are party another kind of farming. It is called jhum cultivation. To the find out jhum cultivation is done, let us visit a village in the Arunachal Pradesh. अब यहाँ के लोग क्या करते हैं देखो, अब बहुत ज्यादा जमीन जो होती है वो क्या होती है, बारिश के कारण से बह जाती है। तो हिमालय के आसपास के जो भी एरिया है वहां के जो लोग हैं क्या करते हैं, यहाँ पर जो एग्रीकल्चर करने का एक नया सिस्टम डेवलप करते हैं जिसको क्या बोलते हैं, टेरेस फार्मिंग बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ईस्टर्न हिमालय में ये जो टेरेस फार्मिंग है यह ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है। क्यों ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है टेरेस फार्मिंग? क्योंकि यहाँ पर साल भर बारिश होती है और बारिश जब होती है बहुत ज्यादा होती है तो मिट्टियां जो होती हैं बह जाती हैं। बाकी जगह हिमालय पर जो है बारिश उतनी ज्यादा नहीं होती, इसीलिए वहां पर टेरेस, टेरेस फार्मिंग कर पाना पॉसिबल है। तो इसी चीज को समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अरुणाचल प्रदेश का एक गांव पे हम लोग विजिट करते हैं। जिस तरीके से हमने उत्तराखंड का बारसू नामक गांव को विजिट किया था और लद्दाख में हम लोगों ने फे वाले गांव को विजिट किया था, उसी तरीके से हम लोग पढ़ते पढ़ते जो है एक तरीके से विजिट करेंगे किसको, अरुणाचल प्रदेश के एक एरिया को जो है हम लोग विजिट करेंगे, एक विलेज को हम लोग विजिट करेंगे।
This small habitation in Arunachal Pradesh nestles on a flat and uh, land atop high mountains. जिस गांव के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं उस गांव का नाम तो नहीं दिया है, लेकिन वो जो गांव है ना वो पहाड़ के टॉप में बसा हुआ है और पहाड़ का जो टॉप है जहां पर प्लेन एरिया है, पहाड़ के टॉप में आप जाओगे तो कई बार क्या होता है, कुछ एरिया जो होते हैं वो क्या होते हैं, प्लेन हो जाते हैं जमीन से बहुत ऊपर जाने पर। तो ऐसे जगह पर जो है ये गाँव क्या है, बसा हुआ है। It has about 20 to 30 houses, जहां पर ये गांव की बात की जा रही है वहां पर 20 से 30 घर हैं। And what do these houses look like? Take a look and figure 2.1111. Bamboo still support a platform on which one long room in the veranda is built. अब आपको पिक्चर में जो दिखाया था, जिसको आपको बोला था याद रखना घर कैसा बना हुआ है, तो उसी घर की बात कर रहा है। यहाँ के जो घर होते हैं किससे बने होते हैं, या बैम्बू से जो है बने होते हैं। एक रूम होता है और बड़ा सा एक क्या होता है, बरामदा जो है यहाँ पर होता है। It looks as if bamboo is still proud and houses on the mountain slope. The ground in the region is always moist because of the heavy rain, so it abounds in snake, scorpions, spiders and the snail. और मैंने आपको बताया था कि उनका घर बनाने का ऐसा तरीका होता है कि नीचे वाला जो हिस्सा होता है बिल्कुल खाली होता है। तो उसके खाली होने का रीजन क्या है कि यहाँ पर साल भर ऑलमोस्ट बारिश होती है, जिससे जमीन जो होती है वो हमेशा कैसे रहती है, नमी रहती है, उसमें हमेशा क्या रहता है, मॉइस्चर रहता है। तो इसके कारण से यहाँ पर बिच्छू हो गए, सांप हो गए, या स्पाइडर हो गए, या कोई दूसरे जीव जंतु जो होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पर हमेशा टहलते रहते हैं, जिसके कारण से जान माल का कई बार खतरा भी हो जाता है। इसीलिए नीचे वाले हिस्से को बिल्कुल फ्री रखते हैं। The houses are built on the stilt to keep out this insect and the reptiles. इसीलिए क्या करते हैं, जो घर जो बनाते हैं लकड़ियों से या बांस से, ये घर को क्या करते हैं, एक फ्लोर ऊपर बनाते हैं, ठीक है, ताकि वहां पर पहुंच ना सके ये इंसेक्ट वगैरह। Fruit, trees, vegetable, tea and the coffee are grown in the enclosure near the homes. अब ये घर के अपने आसपास जो है क्या करते हैं, ट्रीज उगाते हैं, वेजिटेबल्स उगाते हैं और फ्रूट्स वगैरह जो है अपने घर के आसपास उगाते हैं। This is a Nyishi village. All the tribals in the village are related to each other. जिस, जिस विलेज के हम लोग बात कर रहे हैं वो विलेज कैसा है, नीसी है। यहाँ पर सब एक दूसरे के क्या हैं, रिलेटिव हैं। They belongs to one clan but live in the separated house. ये सब एक ही फैमिली से अलग-अलग हुए हैं, लेकिन अलग-अलग जगहों पर जो है क्या करते हैं, ये रहते हैं। अब आगे देखते हैं कि यहाँ के लोग जो है फार्मिंग करने के लिए कैसे बाहर जाते हैं और किस तरीके से फार्मिंग जो है ये करते हैं। It is December and the cold is severe. यह दिसंबर के महीने में जब बहुत ज्यादा ठंडी होती है तो घरों से बाहर निकलते हैं एग्रीकल्चर के लिए। There is very little rain during this month, so water is scarce in the winter. The rain water drains out swiftly down in the steep slope, leaving the upper region facing a water shortage. Potable water is fetched from the distant brooks flowing in the deep valley.
अब ये दिसंबर के महीने में जब क्या होते हैं, अपने घरों से बाहर निकलते हैं, बारिश बंद होती है, तो ये एग्रीकल्चर का प्लानिंग करने लगते हैं। लेकिन एग्रीकल्चर का प्लानिंग करते समय क्या होता है कि इस समय बारिश जो है रुक जाती है, और यहाँ पर कहने को साल भर बारिश होती है, लेकिन बारिश का पानी बिल्कुल भी नहीं रुक पाता है। क्यों नहीं रुक पाता है? क्योंकि माउंटेन्स एरिया है और माउंटेन्स एरिया बहुत ज़्यादा स्लोपी होते हैं, तो जितना भी बारिश होता है सारा का सारा पानी क्या होता है, बह कर जो है नीचे आ जाता है। इसलिए इनको दिसंबर जनवरी मंथ में जो है पानी के लिए क्या करना पड़ता है, नीचे उतरना पड़ता है, क्योंकि इनका घर ऊपर बना हुआ है, तो नीचे जहां पर वाटर का सोर्स होता है, यहां से वैली से ये क्या करते हैं, पानी को जो है लेते हैं। The village of this Nyishi clan has two or three mountains nearby the belongs to the clan. They own the forest as well. अब ये जो इनका जो ग्रुप है ना, जो निसी यहाँ पर जो ग्रुप है, जिस विलेज के हम लोग बात कर रहे हैं, ये पूरे ग्रुप में रहते हैं और इनका ग्रुप का जो है आपस में बंटवारा हुआ है कि इतना जमीन इनका है, इतना जमीन इनका है। ऐसे और भी गांव जो होंगे ना, सारे गांव का आपस में बंटवारा है कि इस जमीन पर ये लोग नहीं आएंगे, इस जमीन पर ये लोग नहीं आएंगे। इस तरीके से वो क्या है, डिवाइडेड है। The mountain slope are their farm. Another clan cannot farm the land which belongs to village clan. Since it is owned by the clan, no individual can claim ownership of this piece of land. अब जैसे मान लो कि एक हिस्सा, एक बहुत बड़ा एरिया जो है, एक गांव के लोग जो है क्या कर लिए, क्लेम कर लिए कि यहाँ पर हम लोग खेती करेंगे करके। तो अब उस गांव में जितने भी घर होंगे, कोई ये नहीं बोलेगा कि इतना हिस्सा मेरा है, इतना हिस्सा तुम्हारा है, इतना हिस्सा तुम्हारा है। ग्रुप में रहने वाले सारे लोग आपस में एक साथ एक हिस्से के जमीन को कैप्चर करते हैं और कोई एक दूसरे का नहीं होता है, सबका जमीन होता है, सब मिलजुल कर क्या करते हैं, वहां पर खेती करते हैं, जमीन का बंटवारा नहीं करते। जैसे हमारे छत्तीसगढ़ में होता है कि इतना जमीन तुम्हारा है, इतना जमीन तुम्हारा है, ऐसा वहां पर नहीं होता है। पूरे ग्रुप वालों का जो है एक हिस्सा जमीन जो है रहता है। <clears throat> Every year in December, the villagers choose a part of their land in the mountains to farm. So what happens to the land they farm the previous year? अब देखो ये क्या करते हैं, हर साल दिसंबर के महीने में गांव वाले जो है क्या करते हैं, आपस में इकट्ठा होते हैं और इकट्ठा होकर डिसाइड करते हैं कि इस साल हम लोग किस जमीन पर जो है क्या करेंगे, खेती करेंगे। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है देखो, तो अगर ये हर साल खेती करने के जमीन को अगर चेंज करते हैं तो जो पिछले साल खेती किया था उस जमीन का क्या हुआ, आगे समझते हैं। It is left fallow for 7 or 8 years so the forest can regenerate. Bamboo, shrubs and the other trees begin to sprout. It may again be formed after the gap of 7-8 years. तो ये क्या करते हैं, साल में जिस एरिया को ये सेलेक्ट करते हैं कि इस एरिया में हमें एग्रीकल्चर करना है, वहां पर एक साल एग्रीकल्चर करने के बाद 7 से 8 साल तक उस जमीन पर दोबारा एग्रीकल्चर नहीं करते हैं, उसको खाली छोड़ देते हैं। खाली इसलिए छोड़ते हैं ताकि वहां पर पेड़ पौधे, बैम्बू वगैरह फिर से क्या हो सके, ग्रो हो सके।
Because the previous year farm is left fallow, a new patch in the forest has to be cleaned for farming. अब इन्होंने पिछले साल जिस जगह पर खेती किया था, अब इस जगह को वो खाली छोड़ के भाग आए हैं, वहां पर दोबारा एग्रीकल्चर नहीं करेंगे या कोई भी फार्मिंग का काम वहां पर नहीं करेंगे। तो अब इनको क्या करना पड़ेगा, एक नया जमीन ढूंढना पड़ेगा। तो ये क्या करते हैं, दिसंबर के महीने में सारे के सारे लोग जो है गांव वाले निकलते हैं और क्या करते हैं, एक नई जमीन या एक नए एरिया की तलाश में जो है रहते हैं। After roaming the forest and discussing for long, they decide to farm the southern slope of the nearby mountains this year. और जिस गांव के हम लोग बात कर रहे हैं उस गांव के लोग, पूरे लड़के लोग जो थे वो क्या करते हैं, पुरुष लोग जो थे या मेल लोग जो है वो क्या करते हैं, जंगलों में जाते हैं और जंगलों में बहुत ज़्यादा एरिया को छानबीन करते हैं और बहुत लॉन्ग डिस्कशन के बाद वो डिसाइड करते हैं कि हाँ इस साल हम लोग इस ज़मीन पर क्या करेंगे, एग्रीकल्चर करेंगे, इतने एरिया को जो है वो क्या करते हैं, इस तरीके से डिसाइड करते हैं। The next task taken of the following days is to clear and forest patch. तो पहले तो गांव वाले मेल लोग जो है डिसाइड कर लिए कि इस एरिया पर हम लोगों को एग्रीकल्चर करना है, तो वो फॉरेस्ट है। तो अगला टास्क होता है कि जमीन का डिसाइड करने के बाद वहां पर जो पेड़ पौधे हैं, क्योंकि ये क्या है, खाली जमीन तो वहां है नहीं, पूरा का पूरा जंगल है, तो ये जंगल के ही एक हिस्से को डिसाइड करते हैं कि यहाँ एग्रीकल्चर करना है, और जिस हिस्से को डिसाइड करते हैं कि यहाँ एग्रीकल्चर करना है, वहां के पेड़ पौधों को अब क्या करना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। This is hard work. अब ये क्या है, बहुत बड़ा काम है, ऐसा नहीं कि एक दो पेड़ है, कई हजारों पेड़ों को क्या करना पड़ता होगा, इन लोगों को काटना पड़ता होगा। The men fell the trees and the and the prepare plot for each household. अब यहाँ पर सारे लोग क्या करते हैं, पेड़ पौधों को काटते हैं और सारे परिवारों के लिए जो है बराबर बराबर हिस्से में क्या करते हैं, जमीन का जो है क्या करते हैं, डिसीजन जो है करते हैं, बंटवारा नहीं करते हैं, मतलब सबके लिए बराबर हिस्सा आ जाए वैसे जमीन को ही क्या करते हैं, काट कर तैयार करते हैं। In this way plots are prepared for everyone in the stages. और सबके लिए यहाँ पर प्लॉट जो है क्या किया जाता है, अलग अलग डिवाइड जो है कर दिया जाता है। No outside labour is hired to the do the job, anyway there is no labour available in the region. अब यहाँ पर कोई बाहर से जो है लेबर लोग आकर काम नहीं करते हैं, ये गांव के लोग ही आपस में इकट्ठा होकर एक साथ जो है एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, मिलकर जो है काम करते हैं, सब एक दूसरे के मदद से खेत को तैयार करते हैं। When felling the trees, the stumps are left intact, the stumps and the roots prevent soil erosion. अब ये क्या करते हैं, जमीन को, पेड़ पौधे को, जमीन को डिसाइड करने के बाद पेड़ पौधों को ऐसा काटते हैं कि उनकी जो जड़ें हैं वो क्या हो, पूरी तरीके से ना हटें, क्योंकि अगर ये क्या करेंगे, जिस जगह के पेड़ पौधों को काट रहे हैं अगर वहां से जड़ों को भी निकाल कर फेंक देंगे तो सॉइल इरोजन क्या होगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा। जो पेड़ पौधे के जो रूट्स जो होते हैं वो सॉइल को बाइंड करके रखते हैं, तो इसीलिए ये क्या करते हैं, जो बड़े बड़े ट्रीज जो होते हैं उसके रूट्स को निकालते नहीं हैं, बस ऊपर से काट कर छोड़ देते हैं ताकि यहाँ सॉइल इरोजन का प्रॉब्लम ना हो जाए।
Once the trees are felled they are left in field to dry. अब एक बार जब पेड़ पौधे वहां का कट जाता है तो उसको सूखने के लिए क्या करते हैं, कुछ देर के लिए जो है क्या करते हैं वो, या कुछ समय के लिए क्या करते हैं वो छोड़ देते हैं। The dry trees are burn in March April before it begins to rain. और जो पेड़ पौधे जो काटे हुए रहते हैं उसको मार्च अप्रैल के महीने में जब बारिश शुरू होने वाला होता है तो क्या करते हैं उसको वो जला देते हैं। The land is covered with the ash and the remains of the half burn trees. अब क्या होता है कि वो जिस जमीन को पेड़ पौधे को काटे थे जो बचा हुआ हिस्सा होता है और जो पेड़ पौधे होते हैं सूखने के बाद सबको जला देते हैं और जलाने के बाद जो पूरा राख होता है वो जमीन पर क्या होता है, पड़ा हुआ रहता है। The ash mixes with the soil after one और टू स्पेल ऑफ रेन. और जब एक दो बार साल की बारिश स्टार्ट हो जाती शुरू की तो जो राख होता है जो जला हुआ रहता है वो जमीन के साथ क्या हो जाता है, घुल जाता है। This is how the field is prepared for the jhum cultivation. और ऐसे कल्टीवेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, झूम कल्टीवेशन जो है बोलते हैं। तो बेसिकली झूम कल्टीवेशन क्या होता है, जब ट्राइबल्स लोग क्या करते हैं, जंगल के एक बहुत बड़े हिस्से के पेड़ पौधे को काट देते हैं और वहां पर साल में एक बार एग्रीकल्चर करते हैं, फिर उस जगह को छोड़ देते हैं कई सालों के लिए, सात आठ सालों के लिए, फिर नए जगह पर जाते हैं और वहां के पेड़ पौधों को काट कर वहां एग्रीकल्चर करते हैं। तो इस तरीके का शिफ्टिंग करने का जो एग्रीकल्चर होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, झूम कल्टीवेशन जो है हम लोग इसको बोलते हैं। Plough are not used till the sleep is the, because the rain washes away the uh, loosened top soil, so you not find the plots in this region. अब देखो यहाँ पर हल की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि अगर ये खेतों की जुताई कर देंगे तो मिट्टी क्या हो जाएगी, जमीन में जो चिपकी हुई मिट्टी वो ऊपर आ जाएगी और जब बारिश होगी तो ये मिट्टी क्या हो जाएगी, बह जाएगी। इसीलिए यहाँ पर जो है हल का काम जो है नहीं किया जाता। इट इज नाउ अप्रैल. अब उस गांव का, जिस गांव का हम लोग विजिट कर रहे हैं उसका अप्रैल महीना आ गया। There are light shower, heavy rain comes in May. अब अप्रैल के महीने में क्या होता है, बारिश कम होती है और मई के महीने में बहुत ज्यादा बारिश होती है। Sowing must be completed before that. और बहुत ज्यादा हैवी बारिश होने के पहले यहाँ पर जो बीज जो होते हैं, जो बीज बोने का काम जो है यहाँ पर कर दिया जाता है। Everyone, man and women go to the field carrying hoes in the basket full of seeds. Sowing begins from the lower slope of the land. अब यहाँ पर क्या होता है, जब जमीन तैयार हो जाती है तो गांव के जितने भी मेल और फीमेल होते हैं वो क्या करते हैं, बास्केट वगैरह में जो है सीड्स को लेकर जाते हैं और जमीन के निचले हिस्से से जो है क्या करते हैं, सीड्स को जो है वहां पर डालना चालू करते हैं। A small hole is made in the earth with the hoe and a few seeds are dropped in the hole and the covered with the soil. ये क्या करते हैं, जमीन के निचले वाले हिस्से पर जाते हैं और कुदाल वगैरह की सहायता से जो है जमीन को पहले खोदते हैं, वहां पर दो तीन बीज के सीड्स को डाल देते हैं और फिर उसको मिट्टी से क्या करते हैं, कवर कर देते हैं।
When it rains heavily, weeds sprout rapidly with the crop. Weeds are big a problem because they grow fast, so the fields have to weeded 4 to 5 times. अब जैसी बारिश तेज होती है तो ये जो बीज जो लगाया हुआ रहते हैं बहुत तेजी से क्या करने लगते हैं, ग्रो करने लगते हैं। और यहाँ का एक प्रॉब्लम ये है कि जो हमारा मेन जो क्रॉप है उसके साथ यहाँ पर क्या होता है, जो अदर क्रॉप्स जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, उगने लगते हैं बहुत तेजी से। और इन वीड्स को क्या करना पड़ता है, साल में 4 से 5 बार जो है क्या करना पड़ता है, इनकी निंदाई करनी पड़ती है। जैसे हम लोग के छत्तीसगढ़ में होता है ना, खेतों में निंदाई करते हैं, जो वीड्स आ जाते हैं उसको, तो ऐसी प्रॉब्लम वहां पर भी जो है आती है। In jhum cultivation, crops consumed in the home are grown together. So rice, maize, millet, sesame, green beans, onion, tobacco, cotton sweets, ये सारे के सारे वहां पर क्या किए जाते हैं, उगाए जाते हैं एक ही खेत में। ठीक है, ऐसा नहीं कि एक खेत में टमाटर लगा दे, दूसरे खेत में आलू लगा दे, ऐसा नहीं। सब क्या करते हैं, एक ही खेत में जो है मिक्स करके जो है क्या करते हैं, लगाते हैं और फिर इसका कल्टीवेशन करते हैं और अपने घरों में इसका क्या करते हैं, जब पक जाता है, हो जाता है, तो इसका यूज करते हैं। Apart from growing a variety of crop in jhum cultivation, the villagers gather fruits and the tubs from the forest. अब ये क्या करते हैं, जो भी इनका लाइवलीहुड के लिए जो भी बेसिक राइस वगैरह सब्जी वगैरह जो चाहिए वो तो झूम कल्टीवेशन से पा जाते हैं। इसके अलावा इनको और बाकी जो फ्रूट्स वगैरह हो गए, ट्यूबर्स वगैरह हो गए, ये कहाँ से लेकर आते हैं, ये जो है जंगलों से लेकर जो है आते हैं। और ये काम बेसिकली कौन करती हैं, यहाँ की महिलाएं जो है करती हैं। इसके अलावा इन फ्रूट से ये क्या करती हैं, जो है ये अलग अलग टाइप के और सामान भी जो है क्या करते हैं, बना कर रखते हैं, ताकि उसको आगे क्या किया जा सके, यूज किया जा सके। ठीक है, अब देखो यहाँ के जो लोग होते हैं राइस खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, मीट्स खाते हैं, फ्रूट्स, ये सब चीज़ों को जो है क्या करते हैं, झूम कल्टीवेशन से ग्रो करते हैं और ग्रो करने के बाद इसको क्या करते हैं, अपने डेली लाइफ में जो है ये कंज्यूम जो है करते हैं। अब देखो चैलेंजेस ऑफ झूम कल्टीवेशन। अब झूम कल्टीवेशन के चैलेंजेस क्या होते जा रहे हैं, देखो पहले जो लोग होते थे पॉपुलेशन भी कम था तो लोग जो है कम थे, तो जब लोग कम थे तो छोटे-छोटे जंगलों को क्या करते थे, ये काटते थे और उस जंगल पर 20 साल 25 साल तक एग्रीकल्चर दोबारा नहीं करते थे। तो जिस जगह के पेड़ पौधों को काटा गया रहता है वहां पर एक बार खेती करने के बाद 20-25 साल के अगर आप छोड़ दोगे तो वहां पर नए-नए बड़े पेड़ जो है क्या हो जाएंगे, उग जाएंगे। तो पहले पॉपुलेशन कम था तो बीस बीस बाईस पच्चीस पच्चीस सालों तक एक ही जगह पर खेती नहीं होता था। लेकिन अभी क्या है, पॉपुलेशन बढ़ गया है, फॉरेस्ट कम हो रहा है, तो इसके कारण से क्या हो रहा है कि एक जगह को जहां पर पहले एग्रीकल्चर किया गया था 4-5 साल बाद दोबारा वहीं पर किया जा रहा है, क्योंकि जंगल की कमी होती जा रही है। तो इससे गवर्नमेंट को डर है कि इसी तरीके से अगर झूम कल्टीवेशन कंटिन्यूअसली बढ़ता रहा तो जंगल क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे। इसीलिए अब बहुत सारा रेस्ट्रिक्शन लगाना भी जो है चालू कर दिया है कौन, गवर्नमेंट। क्योंकि पहले जो है झूम कल्टीवेशन जब किया भी जाता था तो नेचर को बैलेंस करके किया जाता था, ठीक है, कि एक बार जिस जगह को चुन ले वहां पर 15-20 साल तक दोबारा नहीं करना है। लेकिन अब तो 2 साल 3 साल 4 साल में ही किया जा रहा है और एक ही जगह पर जब आप बार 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 एग्रीकल्चर करोगे तो प्रोडक्टिविटी भी क्या हो जाती है हमारी, कम हो जाती है।
ठीक है, अब आगे देखते हैं tribal development in north east. अब देखो नॉर्थ ईस्ट में जो भी ट्राइबल्स हैं वो तो झूम कल्टीवेशन करके फॉर्म फ्रूट्स वगैरह या अपना क्रॉप वगैरह जो भी प्रोडक्शन करना है लाइवलीहुड को सर्वाइव करने के लिए वो तो करते ही हैं, लेकिन यहाँ पर इतना ज़्यादा भी क्रॉप का प्रोडक्शन नहीं हो पाता है कि ये साल भर क्या कर सकें, अच्छे से जो है उसको रख सकें। तो इसीलिए ये क्या करते हैं, जंगलों से जो है क्या करते हैं, अलग अलग सामानों को लेकर आते हैं, फ्रूट्स वगैरह लाते हैं ताकि उसको क्या कर सके, वो कंज्यूम कर सके। इसके अलावा यहाँ के जो लोग हैं एजुकेशन के मामले में काफ़ी ज़्यादा जो है क्या है, जागरूक हैं। तो यहाँ के जो लोग हैं, जो नॉर्थ ईस्टर्न लोग हैं हिमालय के, ये लोग क्या करते हैं, पढ़े लिखे हैं और अच्छे अच्छे I S I P S बड़े बड़े पोस्ट पर जो है ये क्या है, बैठे हुए हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर जो है सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि यहाँ पर माउंटेन होने के कारण यहाँ पर जो है टी का जो है क्या किया जाता है, प्रोडक्शन जो है किया जाता है। असम बहुत फेमस है जहाँ पर टी प्लांटेशन जो किया जाता है। यह आप एक पिक्चर देख सकते हो टी प्लांटेशन का, और इस टी प्लांटेशन के पत्तियों को तोड़कर मशीनों के हेल्प से जो है क्या बनाया जाता है, चाय पत्ती वगैरह जो है बनाया जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग यहीं तक देखेंगे। अगले वीडियो में जो है हम लोग क्या करेंगे, नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में जो है हम लोग डिस्कशन करेंगे। गंगा, ब्रह्मपुत्रा रिवर ये किस तरीके से प्लेन बनाती है। बेसिकली हम लोग यूपी, बिहार, झारखंड ये सब जगहों के बारे में जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, डिस्कशन जो है करने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। कोई डाउट होगा तो कमेंट करके बता सकते हैं। Bye bye.